सुन ले मलिश्का और उसकी माँ की बात, पता चल गया मलिश्का प्रेग्नेंट है, बलविंदर की बच्चे की माँ बनने वाली है। bhagya lakshmi की आने वाली कहानी में आ चुका है जबरदस्त ट्विस्ट, क्योंकि फाइनली बलविंदर और मलिश्का के रिश्ते का सच पता चलने वाला है अब मलिश्का की माँ को। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यहाँ पर जब मलिश्का जो अपनी दोस्त से कह रही होती है कि thank you तूने मेरे को बचा लिया, तो भाई मलिश्का की माँ सुन लेती है और कहती है कि तूने इतना बड़ा झूठ बोला, अपनी ही माँ को झूठा साबित कर दिया और जोरदार तमाचा लगा देती है मलिश्का की माँ उसको और कहती है कि जब तू प्रेग्नेंट है तो फिर डर क्यों रही, सच क्यों नहीं बताती ऋषि को, ये ऋषि और तेरा बच्चा है, तुझे तो खुश होना चाहिए। जहां मलिश्का कहती है कि नहीं, ये ऋषि का बच्चा नहीं है, जो सुनते ही मलिश्का की माँ को लगता है झटका। तो वही दूसरी तरफ laxmi ने ऋषि से कहता है कि आज भले ही मलिश्का प्रेग्नेंट ना हो, लेकिन आगे चल के तो वो हो सकती है, जो सुनकर ऋषि का दिल टूट जाता है, वहां से वो चला जाता है। तो वहीं पर अब laxmi भी सोच रही है कि बार बार बलविंदर मलिश्का के नजदीक कैसे होता है और वो बार बार बचाने कैसे आता है मलिश्का को, जरूर कुछ तो गड़बड़ है। तो वहीं आयुष और शालू को भी डाउट हो रहा है कि भाई मलिश्का जैसी लड़की जो कि बलविंदर सड़क छाप लड़के से दूर रहती थी, आज ये दोनों इतने नजदीक कैसे आ जाते हैं बार बार, और बार बार बलविंदर मलिश्का को कैसे बचा लेता है, जरूर कुछ तो गड़बड़ है, जरूर ये दोनों कुछ छुपा रहे हैं। जिसके बाद अब मलिश्का की माँ जो है छत से कूदने वाली है जानने के लिए कि आखिरकार मलिश्का के पेट में बच्चा है किसका। जिसके बाद अब फाइनली मलिश्का बोल देगी ये बच्चा बल्लू यानी कि बलविंदर का है, जहां फैमिली वाले भी देख लेंगे ये सारा ड्रामा और laxmi फाइनली सुन लेगी मलिश्का के मुंह से ये सच्चाई कि वो प्रेग्नेंट और ये बच्चा किसी और का नहीं बल्कि बलविंदर का है। जी हाँ, सच्चाई फाइनली laxmi को पता चल जाएगी और आयुष शालू के सामने भी सच आ जाएगा कि मलिश्का और बलविंदर इसीलिए बार बार टकराते हैं क्योंकि इनके बीच में बहुत कुछ हो चुका है और अब मलिश्का प्रेग्नेंट है। तो दोस्तों फाइनली खुल चुका है बड़ा राज और देखना कहानी में होने वाला है मजेदार कि किस तरीके से laxmi अब सिखाती है मलिश्का को सबक और फाइनली बलविंदर और मलिश्का की शादी करवाते हैं ये लोग मिलकर। वेल दोस्तों, हमें कमेंट के शेयर करें कि आप चाहते हैं कि पूरी सच्चाई परिवार के सामने खुल जाए और ये लोग मिलकर अब इनकी शादी करवाएं, तो हमें ढेर सारे कमेंट्स की शेयर करें। ऐसी टीवी की लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।